Family Week में अब घर से आए हुए सदस्यों को एक बड़ी power दी जाएगी। यहाँ पर अब ये power होगी कि किस तरीके से ये लोग Ticket To Finale देते हैं और यहाँ पर ये लोग किसे चुनते हैं Ticket To Finale के लिए। हम आपको बता दें कि आज घर के अंदर जो है स्पेशल टास्क किया जाएगा और दो parents को इस बात को लेकर power दी जाएगी कि वो दो में से किसी एक को चुने। तो यहाँ पर सबसे पहले power जो मिली है वो मिली है ईशा के पापा और अभिषेक की मम्मी को। जी हाँ, बजर टास्क से जो है यहाँ पर इस बात का खुलासा होगा कि आखिरकार कौन है Ticket To Finale का हकदार। हम आपको बता दें कि यहाँ पर कुछ सवाल पूछे जाएंगे और उन सवालों के जवाब इनको बजर बजाकर देने हैं। इसके बाद वहां पर बैठे दोनों parents ये डिसाइड करेंगे कि दोनों में से किस सदस्य ने सही जवाब दिए हैं। तो अब यहाँ ईशा और अभिषेक आमने सामने होने वाले हैं और ये दोनों जो हैं एक दूसरे को जवाब देते हुए, यानी कि इन दोनों में से किसी एक को मिलने वाला है Ticket To Finale. तो एक बात तो तय है कि अब यहाँ पर लगातार जो चीज़ें सामने आ रही हैं और लगातार जिस तरीके से अब यहाँ पर देखने को मिल रहा है, उससे ऐसा लगता है कि मेकर्स बार-बार जो है यहाँ पर आमने सामने लेकर आने वाले हैं ईशा और समर्थ को, और इसके अलावा अभिषेक और ईशा में मुकाबला होने वाला है। आप इस बारे में क्या कहेंगे? कमेंट में अपनी राय लिखकर ज़रूर बताएं। आपको क्या लगता है कि कौन डिजर्व करता है Ticket To Finale और किसके पास जाएगा? क्या आपको लगता है कि यहाँ पर Ticket To Finale जो है वो फैमिली के हाथ में देकर मेकर्स ने ठीक किया है? आप इस बारे में क्या कहेंगे? कमेंट में अपनी राय लिखकर हमें ज़रूर बताएं, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।